Hi guys, Thar academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। vocabulary बिल्डिंग हमने ऑलरेडी स्टार्ट कर दी है, उसी सीरीज में सेकंड वीडियो आज हम देख रहे हैं। प्रीवियस वीडियो में हमने अब मैंने जो ट्रिक्स और टिप्स यूज करी थी मेरी खुद की vocabulary को डेवलप करने के लिए for my exams and interviews, जिसकी वजह से मैंने काफ़ी सारे एग्जाम्स और इंटरव्यू फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्लियर कर लिए थे। तो वो जो ट्रिक थी वो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताई थी। उसके एडिशन में मैंने और क्या-क्या अपने, अ, इंग्लिश को इम्प्रूव करने के लिए और कम्युनिकेशन स्किल को इम्प्रूव करने के लिए मैंने क्या किया था वो मैं आपको आगे आने वाले, वाले वीडियोस में भी बताऊंगी। और इसमें हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे लिसनिंग स्किल्स। अगर आपका क्वेश्चन है कि मैडम अभी से आप हमको लिसनिंग स्किल पे क्यों ध्यान दे रहे हैं, आप हम, हमको क्यों बोल रहे हैं कि आप इंटरव्यू के लिए पढ़ाई करो या फिर spoken English की बात कर रहे हैं, तो इसीलिए कारण बता रही हूँ कि जब आप अपनी रिटन एग्जाम की तैयारी करते हो, राइट, जब आप नॉर्मली अपना ग्रामर इंप्रूव कर रहे हो, बट आप होपफुल हो ना कि आपका एग्जाम क्लियर होगा and one day you are going to appear for interview, of course, तभी तो आप तैयारी कर रहे हो। तो हम लोग जब कल के दिन इंटरव्यू में अपीयर करने वाले हैं तो why not improve it day every day. जो कम्युनिकेशन स्किल होती है, लिसनिंग स्किल होती है, इन ये जो सॉफ्ट स्किल्स इनको बोलते हैं, और इनको डेवलप होने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, टाइम एंड प्रैक्टिस दोनों की जरूरत होती है। ये ग्रामर के जैसे नहीं, आपने एक बार समझ लिया, आप रात में एक और बार पढ़ लेंगे, सुबह एक और बार पढ़ लेंगे तो आपको उसकी डेफिनेशन याद हो जाती है, आप उसको कहीं ना कहीं समझने लग जाते हैं। लेकिन वो सेम चीज आपकी लिसनिंग और spoken English में नहीं काम आती, उसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है। तो इसीलिए फ्रॉम द डे वन हम चलेंगे अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करते हुए, सुनने की शक्ति जो हमारी है, इंटरप्रिटेशन की जो हमारी पावर है, उसको भी इम्प्रूव करते चलेंगे, सो that जिस दिन आपका एग्जाम क्लियर होगा, जो कि होगा ऑफकोर्स, और आप जब इंटरव्यू के लिए अपीयर करेंगे, then you are going to be the best candidate they can afford. आप सबसे बेस्ट कैंडिडेट होगे क्योंकि आपको समझ आता है कम्युनिकेशन कैसे, जो वो लोग बोल रहे हो आपको समझ आता है, आप बोल पा रहे हो, आप अच्छे से आपने एग्जाम में अच्छे मार्क्स स्कोर किए हैं, तो what more they can expect from you. तो दैट इज वाई मैं इसी चीज पे जोर देते हुए मैं आपकी हर, हर जो स्किल है, हर टाइप की स्किल है, मैं धीरे-धीरे आपकी हर टाइप की स्किल को इम्प्रूव करवाते चलूंगी। तो first we are starting with your listening skills, और spoken English में भी वो आपको काम आने वाली है। ऑफकोर्स ये vocabulary की सीरीज चल, चल रही है तो न्यू वर्ड्स तो इसमें आएंगे ही आएंगे। This is the main objective of the series. दूसरी चीज ये है कि जो कि मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में आपको, अ, एक्सप्लेन किया था, जो मेरी खुद की टेक्निक थी, जैसे मैंने अपनी vocabulary को डेवलप किया था आर डब्ल्यू यू आर, डिटेल में आप प्रीवियस वीडियो में देख लीजिएगा, लिंक में मैं डिस्क्रिप्शन डाल दूंगी, तो आप वहां देख सकते हैं। तो वो भी हम कंटिन्यू करते चलेंगे। अभी मैं आपको पहला वर्ड ले रही हूँ और मैं आपको प्रोसीजर बताती हूँ how we are going to do it.
मैं आपको ये जो जैसे एग्जाम्पल में देते हैं क्लच, ये एक वर्ड है क्लच, मैं आपको सेंटेंस बोल के बताऊंगी, मीनिंग इसका पहले स्टार्टिंग में नहीं बात करेंगे, मीनिंग के बारे में आप भी मत सोचो और मैं आपको नहीं बताऊंगी। हम कैसे सीखेंगे फिर अगर मैं आपको मीनिंग स्टार्टिंग में नहीं बताऊंगी तो आप बोलोगे मैडम ना आप हमको सेंटेंस लिख के दे रहे हो, ना मीनिंग बता रहे हो और आप बात कर रहे हो कि vocabulary बिल्डिंग हो रही है। So how we do it कि पहले मैं जो आपको सेंटेंस बोलूंगी, ठीक है, तो उससे क्या होगा, आपको करना है काम कि जो वर्ड बीच में आ रहा है क्लच, उस सेंटेंस के बीच में क्लच जो वर्ड आएगा, आपको कोशिश करनी है कि उस सेंटेंस के रिलेशन में इस वर्ड का मीनिंग क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटी, क्यों आपको ऐसा करना है और उसके, उससे आपको क्या बेनिफिट होगा। आप जब ऐसा करोगे तो आपका ब्रेन कोशिश करेगा, प्रेशर डालेगा और सोर्स करेगा इंफॉर्मेशन जो आपके पास एग्जिस्टिंग है, उससे कोशिश करेगा कि आप कुछ तो, अ, उस मीनिंग, उसको कुछ तो मीनिंग देने की कोशिश करोगे, राइट। फिर उसके बाद मैं आपको मीनिंग बताऊंगी तो आप कंपेयर कर सकते हो कि आपको क्या लगा था उस वर्ड का मीनिंग क्या हो सकता है, लेकिन एक्चुअली में क्या है, राइट। तो उससे फायदा क्या होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट फायदा ये होगा, जब आपने कुछ अपना ब्रेन यूज किया, इस फोर्स किया अपने ब्रेन को चलने के लिए कि इसका मीनिंग ढूंढ के बताओ मुझे, आपके ब्रेन ने आपको कुछ इंफॉर्मेशन पास ऑन करी, आपने वो बोली और समझी कि इस वर्ड का मीनिंग ये हो सकता है। लेकिन अगर मीनिंग मैच कर गया, मीनिंग करेक्ट निकला, तो उससे क्या होगा, आपको ये वर्ड जिंदगी भर के लिए दिमाग में बैठ जाएगा। अगर गलत निकला तो भी ये वर्ड जो है इसका मीनिंग आपके दिमाग में कहीं ज्यादा अच्छे से बैठ जाएगा। क्यों? क्योंकि ये आपने सोच के निकाला था, राइट। और जब आप सोचते हो अपने आप, अपने ब्रेन को रटाफिकेशन, बट्टे मारना, उससे थोड़ा आगे निकालो। सिंपल चीजें, सिंपल ट्रिक करेंगे। और मैं बहुत ज्यादा मेहनत करो, दिन में पचास-पचास घंटे पढ़ो, ऐसा कोई भी फॉर्मूला मैं आपको नहीं रिकमेंड करती हूँ। कम पढ़ेंगे, स्मार्टली पढ़ेंगे और अच्छा स्कोर करेंगे। That is my goal and my motto. वही मैं चाहती हूँ कि मेरे जो स्टूडेंट्स हैं कम मेहनत में ज्यादा मार्क्स लाएं और हर इंटरव्यू, हर एग्जाम क्लियर कर जाए। That is what I want. तो स्टार्ट करेंगे। क्लच, एग्जाम्पल देती हूँ मैं आपको। He stood clutching a microphone. I'll repeat, he stood clutching a microphone. आपको क्या लगता है इस सेंटेंस में क्लच का जो फॉर्म है, आईएनजी फॉर्म, क्लचिंग, इसका क्या मतलब हो सकता है? He stood clutching a microphone. आपको समझ आया? ही स्टूड, वो खड़ा रहा, क्लच करके, पकड़ के, पकड़ के, माइक्रोफोन को पकड़ के खड़े, खड़ा रहा। तो क्लच का मतलब क्या? पकड़ना, किसी चीज को टाइटली जोर से पकड़ के रखना। तो अगर आप पकड़ना इसको बोल रहे, क्लच का मतलब पकड़ना है, तो ग्रास्प हो जाएगा, क्लिंच टू हो जाएगा, हैंग, होल्ड, ठीक है। तो ये हो जाएंगे इसके synonyms, right. Let us move on to next word, clutch. Example, some politicians clung to the belief that peace could be maintained. Some politicians clung to the belief that peace could be maintained. कुछ पॉलिटिशियंस को लगता है कि वो क्लंच कर सकते हैं, उस बिलीफ को क्लंच करके रखते हैं कि जो पीस है उसको मेंटेन किया जा सकता है। तो आपको क्या लगता है क्लंच का क्या मतलब होगा? क्लंच का मतलब है चिपक के, चिपट के रहना, होल्ड ऑन टाइटली, वो किसी भी चीज को पकड़ के रखना जो होता है क्लंज होता है, राइट। तो चिपक के रखना, उसको होल्ड ऑन टाइटली, उसको पकड़ के रखने को बोला जाता है क्लंच। नेक्स्ट है रिप्रीव। इसको रिप्राइव नहीं बोलना है, ये है reprieve. She was sentenced to death but was reprieved. She was sentenced to death but was reprieved. सोचो क्या मतलब हो सकता है रिप्रीव का। उसको सेंटेंस मिली थी फांसी की, उसको फांसी की सजा मिली थी, बट वॉज रिप्रीव्ड, पर वो रिप्रीव्ड हो गई। क्या मतलब हो सकता है रिप्रीव का? मतलब क्या? दंड विराम, कैंसलेशन हो गया, उसका पनिशमेंट का पोस्टपोनमेंट हो गया। तो जो उसको सजा मिली थी, जिसको उसको फांसी की सजा मिली थी, लेकिन वो जो सजा थी वो रिप्राइव्ड हो गई, रिप्रीव्ड हो गई, राइट, ताकि पोस्टपोन हो गई, स्पेयर हो गई, राइट। तो ये इसके सिनोनिम्स हो सकते हैं और ये इसका मीनिंग था। नेक्स्ट है condemn. Condemn, he condemned such players for dragging the name of football through the dirt. He condemned such players for dragging the name of football through the drain. उसने कंडेम किया ऐसे प्लेयर्स को जिन्होंने ड्रैग किया, खींचा फुटबॉल का नाम कुछ गलत कामों के लिए। आपको क्या लगता है कंडेम्ड का क्या मतलब हो सकता है? कंडेम्ड का मतलब है निंदा करना। ही कंडेम्ड, उसने कंडेम किया उन प्लेयर्स को जिन्होंने फुटबॉल का नाम खराब करने की कोशिश करी। तो निंदा करना, एक्सप्रेस करना, कंप्लीट डिसअप्रूव करना, उसका मतलब होता है कंडेम, ठीक है, पब्लिक में, या फिर सेंसर करना, ठीक है। तो ये सब होता है मतलब कंडेम का। नेक्स्ट है shred. Her beautiful dress was torn to shreds. Her beautiful dress was torn to shreds. क्या मतलब हो सकता है श्रेड का?
हर ब्यूटीफुल ड्रेस, उसकी एक ब्यूटीफुल ड्रेस को फाड़ दिया। फाड़, टोन मतलब क्या होता है? Torn, T O R N, torn, फाड़ दिया गया टू श्रेड्स मतलब क्या हुआ? टुकड़े टुकड़े करना, उसका छोटे छोटे जो स्ट्रिप्स बना देना, पेपर के हो सकते हैं, क्लोथ के हो सकते हैं, फ्रेगमेंट्स बना देना, चिप कर देना, छोटे टाइनी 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 बिट्स में कट कर देना, ठीक है, तो उसको बोला जाता है shred. Elite, elite. Example, the party attracted the elite of London society. The party attracted the elite of London society. जो पार्टी थी उसने अट्रैक्ट किया द एलीट ऑफ लंदन, जो लंदन के एलीट थी उनको लंदन सोसाइटी की तरफ अट्रैक्ट किया। क्या आपको क्या लगता है क्या मतलब होगा एलीट का? मतलब समाज का उत्कृष्ट भाग, जो सेलेक्ट ग्रुप ऑफ पीपल जो अपने आप को सुपीरियर समझते हैं, जो किसी भी तरीके से हायर रैंक में अपने आप को देखते हैं, उनको बोला जाता है। अपने आप को वो खुद भी देखते हैं और बाकी की जो पब्लिक होती है वो भी उनको एक ऊंच ऊँचे दर्जे पे मानती है, ठीक है। जो सुपीरियर होते हैं उनको, वो क्वालिटी में हो सकते हैं, अपनी कोई भी मनी वाइज हो सकते हैं, वो रिच, उनके पास इतना ज़्यादा पैसे हैं इसलिए हो सकते हैं, तो उस कोई भी वजह से वो एक सेलेक्टेड हायर क्लास ग्रुप जिसको बोलते हैं उसको बोला जाता है elite. Squad, example a firing squad, a firing squad, ठीक है, एन असैसिनेशन स्क्वाड। आपको क्या लगता है इससे? असैसिनेशन का, फायरिंग का स्क्वाड है तो क्या होगा मतलब? इसका मतलब है झुंड, ग्रुप, दस्ता, छोटे छोटे थोड़े से लोगों का जो ग्रुप होता है जो एक पर्टिकुलर टास्क करने के लिए या तो ट्रेन होता है या तो वो झुंड बना के जा रहे होते हैं कुछ काम करने के लिए, एक ही काम, तो उसको गैंग भी बोल सकते हैं आप। एक कैजुअल फॉर्म में जब बोलोगे गैंग बोलेंगे, जब एक ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में है, स्पेशली जब मिलिट्री रिलेटेड जो चीज़ होती है वहां पे स्क्वाड बोलते हैं, या फिर कोई ऑर्गेनाइज्ड वेल डिसिप्लिन्ड जो दस्ता होता है उसको स्क्वाड बोलते हैं। Coop, example, she released the hen from the coop. She released the hens from the coop. उसने हेंस को रिलीज कर दिया, मुर्गियों को रिलीज कर दिया फ्रॉम द कूप। क्या हो सकता है मतलब इसका? मतलब खांचा, उसका कोई भी केज, पिंजरा, उसको एक कन्फाइंड छोटा जो स्पेस है उसमें से उसको रिलीज कर दिया, जहां पे उनको बंद करके रखते हैं, उसको बोला जाता है coop. Instinctive, instinctive, example, his instinctive reaction is to blame someone else. His instinctive reaction is to blame someone else. उसका इंस्टिंक्टिव रिएक्शन है कि वो ब्लेम करता है हमेशा किसी और को अपनी गलतियों के लिए, तो ऐसा उसका इंस्टिंक्टिव रिएक्शन होता है। तो क्या लगता है आपको इंस्टिंक्टिव का मतलब क्या होगा?
इंस्टिंक्टिव का मतलब स्वाभाविक, उसका नेचुरली सबकॉन्शियसली अनकॉन्शियसली वो हमेशा अपनी गलतियों का जो कारण है वो किसी और को ही बताता है, राइट? तो इंस्टिंक्टली वो बिना जानबूझ के ऑटोमेटिकली उसके दिमाग में यही आता है, वो उसकी जबान पे भी यही आता है कि ये जो प्रॉब्लम हुई है, कोई भी कारण है, वो कोई दूसरा ही है, वो मैं नहीं हूँ। तो इंस्टिंक्टिव इंस्टिंक्टिवली मतलब इंस्टिंक्टिव मतलब स्वाभाविक, correct? Untidy, untidy. Example, the place was dreadfully untidy. The place was dreadfully untidy. जो जगह थी वो बहुत ही भयानक रूप से अनटाइडी थी। क्या मतलब हो सकता है? मतलब मैला कुचैला, बहुत ही गंदे ऑर्डर में रखा हुआ कोई कोई सामान, या फिर गंदा जो डिसऑर्गेनाइज्ड को भी अनटाइडी बोल सकते हैं, और जो मेसी होता है उसको भी अनटाइडी बोल सकते हैं, जो प्रॉपरली क्लीन्ड नहीं है उसको भी अनटाइडी बोला जा सकता है। Clear? So that's it guys, thank you so much for watching. आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिए, और ऐसे वीडियोस देखने हैं तो शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। इस सीरीज को हम कंटिन्यू करेंगे and I see you very soon with another video. Till then, take care of yourself and bye bye.